जैहिन दोस्तो अब एक स्मॉल केप शेर के बार में बात करेंगे और स्टॉक का नाम है अलकाइल अमाइन्स केमिकल्स लिमिटेड चले जल्दी से जानते हैं फंडामेंटल्स कैसे हैं और आने वाले दुनों में कौन से लेबल्स इंपोर्टेंट हो सकते हैं और केमिकल्स एक कंपनी है नाम से पता चलता है और मार्केट काप लगबग 11,375 करोड शेर की पी पैतालिस और फेस वैल्यू रूपीज फाइव और कर्स कंपनी के उपर काफी कम जिसे हम अवाइड कर सकते इग्नॉर कर सकते और हुए कितना वह है लगबग 86 करोड जी हां 11,375 करोड के साम और स्टॉक अभी 100 रूपे ओपर ट्रेड कर रहा है और शेर होल्डिंग प्रमोटर्स की बढ़िया लगबग 74.13 परसेंट फिर पब्लिक यानि रिटेल निवे चब 23.13 परसेंट फिर दी आई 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 1.78 परसेंट फिर एफ आई आई 0.95 परसेंट और अदर्स के पास 0. प्रमोटर्स की होल्डिंग काफी बढ़िया आल्मोस्ट कॉंस्टेंट पिछले पांचों कॉर्टर में और एक भी शेर प्लेज नहीं किया है एक भी शेर गिर्वी नहीं रखा है आगे बढ़ते हैं उससे पहले आपके लिए रिमाइंडर चैनल के प्लेडिस सेक्षिन में आप जाएंगे तो आपको डेडिकेटट प्लेलिस्ट मिलनेगी प्लेगी जी चलेगे चाट पैटर्स पर और चाट पैटर्स कुछ ऐसा है और दो उनीच सो निजान गए उसमें स्टॉक का भावता लबब 28 रुपय का हाई लगा था और आज स्टॉक 5500 के आसपास गूम रहा है सो फिर से एक मृटिपैगर स्टॉक और जानने की कोशिश करते हैं और उसके लिए को जो है डेली बेस commence कैनवन कर और चारट को मनें कवकर दिया है ऍऊ और सबसे पहले अ vedere ट्रेंड कोशिए करेंगे तो पता चलता ह grill आए जो है वह ऊपर ही है और अब सिले जी ये स्टॉप ने खाई लगा दिया था और हाई क्या था और हाई था ये 5610 जी हां 5610 यह लेवल काफ़े important होने वाला है 5610 और present prices के नीचे है इसलिए मैं इसे right में right color दे रहा हूं अब trend लेन हमने draw कर लिए check कर लिया है और बड़ा जो resistance है बूब भी हमारे सामने आ गया है 5610 मैं आपर mention करता हूं 5610 को इसके उपर निकलेगा जाना होगा ट्रेड करना होगा तब कुछ बात बनेगी और साथ ही अगर गिरावट में पर पांच हजार तीन सो पचास यह एक इंपॉर्टन लेवल है तो यहां पर स्टॉपने इंपॉर्टन आप देख चेक्ते रेजिस्चन्स बिलिया था एक बार दो बार पितीसरी बार में निकल गया था नेक्स्ट इस्टॉप में और गिरावट आती है तो जो फाइव ट्रिपल जिरो उसके पास स्टॉप मिलता है आप एड़ कर सकते हैं मैं दोनों ही लेवस लिख देता हूं यहां पर सबसे पहले ताकि कोई भी कंट्यूजन ना हो पाई त्री फाई जिरो और पांच हिजार ठीक है और साथ में और एक चीज़ को अगर नोट देखेंगा अ क्यूंकि यहां पर डियोट बहुत सारे मैं जो पहर ब्लास अ बदल रहा हूं मैं एक घुट अ यह थ्य क्ट चोटा सब्लाइब चोटा सब्लक्रे शर्वी कह सकते हैं या फिर हम इसे एक ट्राइंगल भी कह सकते चूटा सा ट्राइंगल ज़या बहूं किया ह अब उपर के लेवल्स कौन से इंपोर्टेंट है 5610 के उपर स्टाप नेकलेगा उसके उपर ट्रेड करेगा उसके उपर क्लोज देगा तब कुछ बात बनेगी और जो लेवल्स आ सकते हैं आने वाली दिरू में वह है 5900 से लेके 6150 यहां 5900 से लेके 6150 तक के लेवल्स देखने मिल सकते हैं 5900 कहां से निकला है अब देख लीजिए यहां का जो एक्जैक्ट हाई है वह है 5990-6000 के असपास उन लेवल के असपास जब स्टॉक जाएगा तो वहां पर रुखने की कोशिश कर सकता है अब यह वाला द और पिछले दिनों की अगर बात करें यहां से बतलब यह जो दिन था पांच जन्वरी वहां से हम स्टॉक का ट्रेंड चेक करें तो आप देख लीजिए अग्जाक्ली स्टॉक कर रहा है यह और वह एक ट्राइंगल जो होता है उसकी पूरी तयारी कर रहे हैं आप देख लीजिए जो ट्रेंड लाइन था उसे के साथ हमने मैच किया अब देख लीजिए इस तरह से जो स्टॉक है अब ब्रेक आउट करने की कोशिश कर रहा है ऐसा भी हो सकता है इन लेवल के आज पास स्टॉक जो है थोड़ा सा पंसॉलिडेट करें थोड़ा सा सुस्ता है और फिर जो है स्टॉक आराम से ब्रेक आउट या ब्रेक डाउन की कोशिश कर सकता है तो सारे जो इंपॉर्टन लेवल से आपके लिए आपर मेंचिन कर दिये गये हैं यह रेजिस्टेंस का लेवल यह उपर के टार्गेट जो टेस्ट हो सकते हाने वाले जरू में और नीचे के लेवल ज देखो कि तो आपको रिपेटेटिव कांटेंट नहीं मिलेगा पूरी कोशिश करता हो जब भी आप चैनल पर विजिट करें आपको एक्स्क्लूसिव बड़ा बड़ा कॉंटेंट देखने मिले हैं हर बार आप विजिट करो आपको नए शेर के उपर जाननी मिले पूरी को वाले समय में तैयार रहें और अगर आप चाहते में आपके लिए किसी शेर के उपर वीडियो बनाओ तो शेर का नाम कमेंट सेक्शन में में जरूर कीजिएगा तो शुक्री आप वीडियो देखने के लिए जय हिंद वन दे मातरम